नमस्कार, मैं हूं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में प्रतिभा की खोज के लिए खेल प्रतियोगिता का आयोजन। BTSC के 22 नर्सिंग संस्थानों में इस सत्र से होगा दाखिला। बिहार में छह लेन के एक्सप्रेसवे का होगा निर्माण। सरकारी स्कूलों में दाखिले के लिए Aadhar card जरूरी। भारत की हार पर आज ही के दिन फैंस ने स्टेडियम में लगाई थी आग। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। स्वास्थ्य विभाग में निकली 4000 से अधिक vacancy cancel. स्वास्थ्य विभाग में निकली 4500 vacancy को cancelled कर दिया गया है। दरअसल इस vacancy का पहले ही विरोध किया जा रहा था। इसमें general category को एक भी सीट नहीं दी गई थी। इस बात का विरोध हो रहा था और vacancy रद्द करने को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने notification जारी किया है। भारी विरोध के बाद vacancy को cancelled किया गया है। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने notification में कहा है कि 4500 पदों पर निकाली गई vacancy को अपरिहार्य कारणों से रद्द किया गया है। अब इन पदों पर फिर से भर्ती की प्रक्रिया शुरू होगी। इसके लिए आधिकारिक वेबसाइट shs.bihar.gov.in पर notice जारी होगा। बिहार में प्रतिभा की खोज के लिए खेल प्रतियोगिता का आयोजन। बिहार में प्रतिभा की खोज के लिए खेल प्रतियोगिता का आयोजन हुआ है। पटना के कंकड़बाग स्थित पाटलिपुत्र खेल परिसर में एथलेटिक्स, कबड्डी, फुटबॉल, वॉलीबॉल आदि के खिलाड़ियों के लिए प्रतिभा खोज की प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। इस कार्यक्रम का नाम कीर्ति है। प्रतियोगिता को जीतने वाले खिलाड़ियों को बिहार सरकार की ओर से ट्रेनिंग दी जाएगी। इसके लिए ऑफलाइन भी आवेदन किया जा सकेगा। ये प्रोग्राम 16 मार्च तक खेल परिसर में चलेगा। वहीं इस प्रतियोगिता को भारत सरकार के खेल एवं युवा मंत्रालय, भारतीय खेल प्राधिकरण और बिहार राज्य खेल प्राधिकरण ने संयुक्त रूप से आयोजन किया है। आपको बता दें कि इसमें 1500 बच्चों ने प्रतियोगिता के लिए आवेदन कर दिया है और कुछ चुनिंदा बच्चों को ट्रेनिंग दी जाएगी। BTSC के 22 नर्सिंग संस्थानों में इस सत्र से होगा दाखिला। BTSC के 22 नर्सिंग संस्थानों में इस सत्र से दाखिला होगा। राज्य में अब बीएससी नर्सिंग करने वाले छात्रों के लिए इससे आसानी हो जाएगी। बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने राज्य के 22 नए सरकारी संस्थानों में दाखिले की प्रक्रिया शुरू करेगी। आपको बता दें कि ईएनएम, जीएनएम और बीएससी नर्सिंग संस्थानों में दाखिला होगा और इन नर्सिंग संस्थानों के लिए भवन तैयार किया जा चुका है। यहाँ 60-60 सीटों पर नामांकन किया जाएगा। उसका मतलब यह है कि 1320 नई सीटों पर दाखिला होगा। उसके लिए 22 नर्सिंग संस्थानों में प्राचार्य की पोस्टिंग हुई है। स्वास्थ्य विभाग ने इसके लिए अधिसूचना जारी कर दी है। बिहार में सिक्स लेन के एक्सप्रेसवे का होगा निर्माण। बिहार में सिक्स लेन के एक्सप्रेसवे का निर्माण होगा। राज्य में बनने वाली एक्सप्रेसवे अब छह लेन की होगी।
इससे पहले ये चार लेन ही बनने वाले थे। इसमें गोरखपुर, सिलीगुड़ी, रक्सौल, पटना, हल्दिया, बक्सर, पटना, भागलपुर आदि प्रमुख है। राज्य सरकार ने इसके लिए केंद्र सरकार को प्रस्ताव दिया है। फिलहाल इन सभी परियोजनाओं का निर्माण कार्य अलग अलग चरणों में किया जा रहा है। वहीं एक्सप्रेसवे के निर्माण कार्य पूरा हो जाने के बाद लोगों का सफर आसान होगा। कम समय में एक स्थान से दूसरे स्थान की दूरी तय की जाएगी। सड़कों पर जाम की स्थिति से भी लोगों को राहत मिलेगी। आपको बता दें कि डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी ने बिहार में छह लेन बनने की जानकारी दी है। इसके लिए जल्द ही काम शुरू होगा। सरकारी स्कूलों में दाखिले के लिए Aadhar card जरूरी। बिहार के सरकारी स्कूलों में दाखिले की प्रक्रिया जारी है। सत्र 2024-25 में फर्जी नामांकन को रोकने के लिए सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है। इसके अनुसार अब स्कूलों में दाखिले के लिए Aadhar card समेत पांच दस्तावेज जरूरी हो जाएंगे। छात्र व छात्राओं के जन्म प्रमाण पत्र, अस्पताल के पंजी अभिलेख, आंगनबाड़ी अभिलेख, अभिभावक या माता पिता के द्वारा दिए गए घोषणा पत्र देना अब जरूरी हो जाएगा। और इसके लिए शिक्षा विभाग की ओर से सभी स्कूलों को आदेश दे दिया गया है और इसके साथ ही गाइडलाइन पूरा करने का निर्देश है। एक अप्रैल से कक्षा शुरू होने के दौरान नामांकन लिया जाएगा। कैमूर वन प्राणी आश्रयणी बना बिहार का सबसे बड़ा अभयारण्य। कैमूर वन्य प्राणी आश्रयणी बिहार का सबसे बड़ा अभयारण्य बन चुका है। इसके लिए बिहार सरकार की ओर से अधिसूचना जारी हुई है। कैमूर का ये अभयारण्य वाल्मीकि नगर वन प्राणी आश्रयणी से करीब दो गुना ज्यादा बड़ा है। वाल्मीकि नगर में मौजूद वीटीआर का क्षेत्रफल 910 वर्ग किलोमीटर है। वहीं कैमूर वन्य प्राणी आश्रयणी का क्षेत्रफल करीब 1410 किलोमीटर है। अभयारण्य से लाइमस्टोन खनन के लिए कैमूर में स्थित जमीन को इसके दायरे में रखा गया है। इस जमीन पर औपचारिक अनुमति के बिना कोई भी काम नहीं हो सकेगा, लेकिन अब इसे वन क्षेत्र से बाहर कर दिया गया है। इससे आम लोगों को सहूलियत होगी। पद्मश्री से सम्मानित कपिल देव प्रसाद के निधन से सीएम दुखी। पद्मश्री से सम्मानित कपिल देव प्रसाद के निधन से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दुखी है। मुख्यमंत्री ने गहरी शोक संवेदना व्यक्त की है। सीएम ने उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की है। आपको बता दें कि कपिल देव प्रसाद हृदय रोग से पीड़ित थे। पटना के निजी अस्पताल में उन्होंने आखिरी सांस ली और इसके बाद पूरे राज्य में शोक की लहर है। कपिल देव प्रसाद के बारे में बता दें कि उन्होंने अपने दादा और परदादा से बावन बूटी की कला सीखी थी। इस कला को उन्होंने देश और विदेश में अलग पहचान दिलाई। इस कारण राष्ट्रपति ने उन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया था। गया में विदेशी महिला के साथ हुई छिनतई। बिहार के गया जिले में विदेशी महिला के साथ छिनतई हुई है। इस पूरी घटना का सीसीटीवी फुटेज सामने आया और उसके बाद थाई दूतावास ने चिंता जाहिर की है। साथ ही जिला अधिकारी को पत्र लिखा है। इस, इस पत्र में थाई पर्यटक और तीर्थ यात्रियों के अलग अलग दिन घटित हुई घटनाओं पर चिंता जाहिर की गई है। महिला से छिनतई होने के बाद विदेशी महिला शोर भी मचाती हुई सीसीटीवी फुटेज में नजर आ रही है, लेकिन कोई उनकी मदद के लिए सामने नहीं आता है।
ये पूरी घटना बोधगया थाना क्षेत्र के वाटपा बुद्ध मोनेस्ट्री की है। बोधगया के एसडीओ सौरभ जायसवाल ने इस मामले में कहा है कि एसपी आशीष भारती के आदेश पर विशेष टीम का गठन किया गया है और जल्द ही इस पूरे मामले का खुलासा किया जाएगा। पुलिस मामले की कार्रवाई में जुटी है। पुलिस ने मक्का के खेत से भारी मात्रा में शराब किया बरामद। बिहार के पूर्णिया जिले के के नगर थाना क्षेत्र के देवी नगर गांव में मक्का खेत में छुपाकर भारी मात्रा में विदेशी शराब रखी गई थी। इसे पुलिस ने बरामद कर लिया है। गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी कर पुलिस ने छियालीस कार्टन शराब को बरामद किया। वहीं खेत के मालिक की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। बताया जाता है कि होली को लेकर शराब की बड़ी खेप तस्करी के लिए लाई गई थी। इस शराब की खेप को बंगाल से लाया गया था, लेकिन पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर शराब को जब्त कर लिया है और इसके साथ ही तस्कर की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है। tejashwi Yadav ने सीएम नीतीश कुमार पर बोला हमला, रुकावटों के बावजूद हमने दी लाखों लोगों को नौकरी। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष tejashwi Yadav ने सीएम नीतीश कुमार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री के साथ काम करने में दिक्कत आ रही थी, रुकावटों के बावजूद सत्रह महीने में लाखों लोगों को नौकरियां दी गई। पूर्व डिप्टी सीएम ने सीएम नीतीश कुमार को पुराने ख्यालात और रूढ़िवादी अप्रोच वाला व्यक्ति करार दिया है। पूर्व उप मुख्यमंत्री ने कहा कि वो नीतीश कुमार के साथ जब सत्ता में थे तो वो अपनी क्षमता का दस प्रतिशत ही काम कर पा रहे थे। उनके साथ काम करने में परेशानी हो रही थी, लेकिन रुकावटों के बावजूद उन्होंने लाखों लोगों को नौकरी दी है। केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय ने tejashwi Yadav पर पलटवार किया। दरअसल tejashwi Yadav ने एक वीडियो शेयर कर कहा है कि सत्रह महीने के कार्यकाल में उन्होंने लाखों लोगों को नौकरी दी है। उन्होंने आधी शक्ति के बावजूद काम किया। इस पर नित्यानंद राय ने कहा है कि सत्रह महीने में सिर्फ लूट खसोट हुआ है, लोगों पर अत्याचार किया गया, विधि व्यवस्था चौपट हो गई थी, अपराधियों को संरक्षण दिया गया। केंद्रीय मंत्री ने कहा है कि tejashwi Yadav के कारनामों से सीएम नीतीश कुमार त्रस्त हो गए थे, इस कारण वो महागठबंधन को छोड़कर एनडीए में आ गए। भाकपा माले ने जमीन माफियाओं के खिलाफ उठाई आवाज। बिहार में भाकपा माले ने जमीन माफियाओं के खिलाफ आवाज उठाई है। पार्टी के महासचिव दीपंकर भट्टाचार्य ने जमीन माफियाओं के खिलाफ कहा है कि वो हर जगह गरीबों को जमीन से बेदखल करने की धमकी दे रहे हैं। फतुहा के आजाद नगर के लोगों को घर खाली करने की धमकी दी जा रही थी। दीपंकर भट्टाचार्य ने बताया है कि भाजपा के सरकार आने के बाद माफिया ताकतों का मनोबल बढ़ गया है। भाकपा माले ने सरकार से जमीन माफियाओं पर कार्रवाई करने की अपील की है, साथ ही मामले की उच्च स्तरीय जांच की भी अपील की है। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी AIMIM ने बिहार में ग्यारह सीटों पर चुनाव लड़ने का किया ऐलान। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी AIMIM ने बिहार में ग्यारह सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान ने इस बारे में जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि पार्टी ग्यारह सीटों पर चुनाव लड़ेगी और दूसरे पार्टी से भी उनकी बातचीत चल रही है। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी AIMIM बिहार में किशनगंज, कटिहार, दरभंगा, पूर्णिया, भागलपुर, काराकाट, गया, बक्सर, उजियारपुर और मुजफ्फरपुर से चुनाव लड़ेगी।
अख्तरुल ईमान ने कहा है कि AIMIM, आरजेडी, कांग्रेस, जदयू, भाजपा के खिलाफ चुनाव लड़ेगी। बिहार की पार्टियों ने दलित मुसलमानों का वोट लिया और साथ ही उनका शोषण किया है। भोजपुरी एक्टर पवन सिंह ने लोकसभा चुनाव लड़ने का किया ऐलान। भोजपुरी के अभिनेता पवन सिंह ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जानकारी दी है कि वो लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने कहा कि वो निश्चित तौर पर लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे और जनता जनार्दन और उनकी मां से किए हुए वादे को पूरा करेंगे। इसके लिए उन्होंने सभी से आशीर्वाद भी मांगा है। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल के आसनसोल से भाजपा ने पवन सिंह को अपना उम्मीदवार घोषित किया था। इसके बाद पवन सिंह ने कहा था कि वो आसनसोल से लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ेंगे। एक्टर ने भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी मुलाकात की थी। भारत की हार पर आज ही के दिन फैंस ने स्टेडियम में लगाई थी आग। 28 साल पहले साल उन्नीस सौ छियानवे में आज ही के दिन भारतीय फैंस ने कोलकाता के ईडन गार्डन स्टेडियम में आग लगा दी थी। श्रीलंका के साथ वर्ल्ड कप का फाइनल मैच हो रहा था और इसमें भारत को श्रीलंका के हाथों बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा था। सचिन तेंदुलकर के आउट होते ही भारतीय टीम की तेजी से विकेट गिरने लगे थे और भारत को हारता देखकर भारतीय प्रशंसकों ने स्टेडियम की सीट पर आग लगा दी थी और इसके साथ ही खिलाड़ियों पर बोतल फेंकने लगे थे। इस नजारे को देखकर सभी हैरान थे। पुलिस ने हालत को संभालने की कोशिश की, लेकिन सब कुछ आसानी से नहीं हो सका था। इस दौरान क्रीज पर विनोद कांबली थे। मैच का ये हाल देखकर नाबाद रहे कांबली मैदान में ही रोने लगे थे। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सदुल्ला पालवी, राजकिशोर महतो, रजनीत मिश्रा, पीयूष कुमार, रवि कुमार राम, नवल किशोर झा, पवन सिंह, मोहम्मद शकीर हुसैन, विद्या सागर, उमेश श्रीदेव, अक्षय कुमार, प्रिंस कुमार, देवेंद्र चौधरी, नौशाद रजा, विकास राजा, राकेश मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, आपके अनुसार बिहार में AIMIM के चुनाव लड़ने से क्या महागठबंधन और एनडीए को नुकसान का सामना करना पड़ सकता है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूले। धन्यवाद।